तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu Grammar के कुछ बेसिक्स और इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं, जो कि आप लोग को एग्जाम में हर साल इन टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन देखने को मिलता है। टेंथ हो गया, ट्वेल्थ हो गया, या फिर आप लोग जानते ही हैं कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम उठा लीजिए, डीएलएड हो गया, बीएड हो गया, C TET, UP TET, TET, यहाँ तक कि बिहार डीएलएड एंट्रेंस एग्जाम, कोई भी एंट्रेंस एग्जाम हो गया, कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो गया, टेंथ ट्वेल्थ, ठीक है, लगभग हर एग्जाम में Urdu Grammar से क्वेश्चन पूछता है, ठीक। तो इसीलिए Urdu Grammar में जितना भी टॉपिक है उसको मैं आप लोगों को सभी को मतलब चुन चुन कर मैं इकट्ठा कर ली हूँ, ठीक, जिसको एक एक करके मैं आप लोग को समझाऊंगी। अब एक ही वीडियो में सारा टॉपिक तो नहीं समझा सकती, बहुत ही Urdu Grammar को छोटा नहीं समझिए, बहुत लंबा बहुत बड़ा है क्षेत्र, जो Urdu Grammar का एरिया है ना बहुत बड़ा है। इसीलिए आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu Grammar के कुछ छः सात टॉपिक पढ़ेंगे, उसके बाद से जो बचा हुआ टॉपिक रहेगा उसको नेक्स्ट वीडियो में, अगर नेक्स्ट वीडियो में नहीं कंप्लीट होता है तो फिर उसका भी नेक्स्ट वीडियो बन जाएगा। लेकिन हाँ, Urdu Grammar का सारा का सारा टॉपिक मैं आप लोगों को कंप्लीट करा कर ही रहूँगी, ताकि कोई भी क्वेश्चन Urdu Grammar से आप लोगों को एग्जाम में पूछे ना तो आप लोग कोई भी क्वेश्चन छोड़ करना है, सारा का सारा सही बना कर आए, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। और वही छः सात, हाँ सात टॉपिक है टोटल, सात। तो सात टॉपिक को हम लोग आज के इस वीडियो में समझेंगे, जो कि बहुत ज़्यादा बेसिक है, एकदम शुरुआत से आप लोग को आज के इस वीडियो में हम लोग बेसिक पढ़ेंगे एकदम शुरुआत से, ताकि जो स्टूडेंट Urdu Grammar में ज़ीरो है, एकदम कुछ भी नहीं जानते, उनको भी समझ में आ जाए। और फिर इसका जो नेक्स्ट वीडियो आएगा, अगला वीडियो, उसमें अब आप लोग का लेवल जो है ना थोड़ा हाई हो जाएगा, मतलब इससे आगे की चीज़ों को जानेंगे। फिर उसका अगला वीडियो आएगा उसमें थोड़ा उससे भी लेवल हाई हो जाएगा, तो धीरे धीरे हम लोग का लेवल बढ़ते जाएगा। लेकिन आज के इस वीडियो में एकदम बेसिक है, जो स्टूडेंट Urdu Grammar में कुछ भी नहीं जानते उनको भी समझ में आएगा, बस आप लोग ध्यानपूर्वक समझिए बात को। तो जो सबसे पहला टॉपिक पढ़ना है वो है Ism। लेकिन हाँ, इसको समझाने से पहले मैं आप लोग को कुछ बेसिक्स बता दूँ जो कि आप लोग जानते होंगे पहले से, और अगर नहीं भी जानते हैं तो आज के इस वीडियो में आप लोग समझ जाएंगे। देखिए, आप लोग हिंदी में पढ़े होंगे क ख ग, बचपन में क ख ग घ अंग ज्ञ तक पढ़े होंगे ना, तो ये सब हिंदी में क ख ग क्या कहलाता है, अक्षर कहलाता है, है ना। क क्या है, एक अक्षर है, ख अक्षर है, ग अक्षर है। उसी तरह आप लोग इंग्लिश में पढ़े होंगे A B C D, A B C D पढ़े होंगे ना, तो ये सब क्या कहलाता है, लेटर कहलाता है। ए एक लेटर है, बी एक लेटर है, सी एक लेटर है। बिल्कुल उसी तरह उर्दू में होता है अलिफ बे पे ते होता है ना, तो इनको हम लोग क्या कहते हैं, इनको कहते हैं हम लोग हर्फ। अलिफ क्या है, एक हर्फ है, उसी तरह बे भी एक हर्फ है, पे भी हर्फ है। यानी कि हर्फ का मतलब हिंदी में अक्षर और हर्फ का मतलब इंग्लिश में लेटर। आप अलिफ को हर्फ बोलिए, अक्षर बोलिए, फिर लेटर बोलिए, बात एक ही है। बे हर्फ है या फिर इसको आप अक्षर भी बोल सकते हैं, लेटर भी बोल सकते हैं। यहाँ पर आप लोग को समझ में आ रहा होगा कि बस लैंग्वेज चेंज है, हिंदी में अक्षर, इंग्लिश में लेटर और उर्दू में हर्फ, ठीक। तो आप अलिफ को क्या बोल सकते हैं, हर्फ भी बोल सकते हैं, अक्षर भी बोल सकते हैं, लेटर भी बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। बे को आप अक्षर भी बोल सकते हैं, लेटर भी बोल सकते हैं, मतलब अलिफ से लेकर बड़ी ए तक के सभी अक्षरों को क्या कहा जाता है, उर्दू में हर्फ कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ तक तो आप लोगों को मालूम होगा, लेकिन यहाँ पर मैं आप लोगों को ये समझाना चाह रही हूँ ना कि जिस तरह हिंदी में एक से ज़्यादा अक्षर मिलकर एक शब्द बनाते हैं, जैसे कि कलम है, क ल और म, कलम। देखिए तो कितना अक्षर है इसमें, एक दो तीन, ये तीन अक्षर से मिलकर बना हुआ एक शब्द है। यानी कि हिंदी में क्या होता है, एक से ज़्यादा अक्षर मिलकर एक शब्द बनाते हैं। उसी तरह इंग्लिश में भी होता है, एक से ज़्यादा लेटर मिलकर एक वर्ड बनाते हैं। जैसे कि मान लीजिए एप्पल हो गया, A double P L E, देखिए तो इसमें कितना लेटर है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच लेटर मिलकर ये एक वर्ड बना। वर्ड का मतलब शब्द। हिंदी में एक से ज़्यादा अक्षर मिलकर शब्द बनाते हैं, एक से ज़्यादा लेटर मिलकर एक वर्ड बन जा रहा है। बिल्कुल उसी तरह उर्दू में भी होता है, एक से ज़्यादा हर्फ मिलकर एक लफ्ज़ बनता है, और लफ्ज़ को हिंदी में शब्द कहते हैं और वर्ड कहते हैं इंग्लिश में। ठीक है, जैसे कि एग्जाम्पल मैं आप लोगों को लेकर समझाती हूँ। ये मैं लिख दी कलम। देखिए तो कलम में कितना हर्फ है इसमें, पहला हर्फ, पहला अक्षर है काफ, दूसरा हर्फ है लाम और तीसरा हर्फ है मीम। यानी कि तीन अक्षर, तीन हर्फ से मिलकर बना हुआ ये एक लफ्ज़ है। लफ्ज़ का मतलब हिंदी में शब्द और इंग्लिश में वर्ड। लफ्ज़ को ही हिंदी में शब्द कहते हैं और इंग्लिश में वर्ड कहते हैं। एक से ज़्यादा अक्षर मिलकर शब्द बनाते हैं, एक से ज़्यादा लेटर मिलकर वर्ड बनाते हैं। बिल्कुल उसी तरह उर्दू में होता है, एक से ज़्यादा हर्फ मिलकर वो लफ्ज़ बनाते हैं। लफ्ज़ का मतलब शब्द या फिर वर्ड। ठीक, I think यहाँ तक समझ में आ गया होगा। बिल्कुल उसी तरह एक से ज़्यादा जब शब्द मिलकर क्या बनता है, वाक्य बनता है। जैसे कि मैं वहाँ जा रही हूँ, तो इसमें देखिए तो कितना ज़्यादा शब्द है, मैं वहाँ जा रही हूँ, पांच शब्द है, पांच शब्द मिलकर एक वाक्य बन गया, मैं वहाँ जा रही हूँ। ठीक है, बिल्कुल उसी तरह इंग्लिश में होता है, एक से ज़्यादा वर्ड मिलकर सेंटेंस बनता है। जैसे कि I am going there, मैं वहाँ जा रही हूँ, I am going there, तो I am going there. बिल्कुल उसी तरह उर्दू में भी होता है, मैं वहाँ जा रही हूँ, तो देखिए मैं वहाँ जा रही हूँ, तो ये हो गया आप लोगों का पहला वर्ड मैं, दूसरा वर्ड, दूसरा लफ्ज़ यानी कि वर्ड हो गया वहाँ, तीसरा ये हो गया, चौथा ये हो गया और पांचवा ये हो गया। ठीक है, तो मैं वहाँ जा रही हूँ, इसमें भी पांच लफ्ज़ है यानी कि पांच वर्ड है, पांच वर्ड मिलकर ये एक सेंटेंस बन गया। यानी कि हिंदी में आप बोलेंगे इसको वाक्य, मैं वहाँ जा रही हूँ तो वाक्य बोलेंगे, इंग्लिश में बोलेंगे सेंटेंस, और उर्दू में बोला जाता है जुमला। क्या बोला जाता है, जुमला। ठीक है, तो ये एक जुमला है जिसमें ढेर सारे लफ्ज़ हैं। ठीक, एक से ज़्यादा शब्द मिलकर वाक्य बनाते हैं। मैं वहाँ जा रही हूँ तो ये वाक्य है, एक से ज़्यादा शब्द है। मैं I am going there, इसमें ज़्यादा एक से ज़्यादा क्या है, वर्ड है, तो इसको सेंटेंस बोलेंगे I am going there. और उसी को उर्दू में बोला जाता है मैं वहाँ जा रही हूँ, यानी कि ये इसमें ढेर सारे लफ्ज़ हैं। ठीक, तो इसको बोलेंगे सेंटेंस या फिर वाक्य को ही उर्दू में बोला जाता है जुमला। ठीक, तो यहाँ तक आप लोग को समझ में आ गया। अब आगे बढ़ते हैं।
समझते हैं कि अब इस्म किसे कहते हैं। यहाँ तक आप लोग को जानना ज़रूरी था ताकि आप लोग आगे जाकर फंसे ना और कंफ्यूज ना हो, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, सबसे पहले समझते हैं हम लोग इस्म किसे कहते हैं। इस्म जिसको हिंदी में कहा जाता है संज्ञा और इंग्लिश में कहा जाता है नाउन। और देखिए इस्म किसे कहते हैं, बहुत ही सिंपल तरीका और बहुत ही आसान डिफिनेशन दूंगी। इस दुनिया में जो भी चीज़ें आप लोगों को दिखाई दे रही है ना, उस चीज़ का कोई ना कोई तो नाम होगा ना। तो जो भी चीज़ें अपनी आंखों से देख पा रहे हैं उन सभी चीज़ों के नाम को ही हम लोग कहते हैं इस्म, यानी कि नाउन। नाउन का मतलब नाम, किसी भी चीज़ का नाम। ये मार्कर का भी, इसका नाम क्या है? मार्कर। तो मार्कर क्या हो गया? एक इस्म हो गया, नाउन हो गया। उर्दू में नाउन को क्या कहते हैं? इस्म कहते हैं। इस्म यानी कि नाउन या फिर हिंदी में संज्ञा, ठीक है। मैं क्या देख रही हूँ अभी? मैं कैमरा देख पा रही हूँ, तो कैमरा क्या है? एक इस्म है। दुनिया का कोई भी कोई भी चीज़, किसी भी इंसान का नाम, किसी भी जगह का नाम, किसी भी चीज़ का नाम, हर एक चीज़ का नाम क्या कहलाता है? इस्म कहलाता है। इस्म का मतलब आप समझिए नाम। अब किसी भी चीज़ का नाम, इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं सभी चीज़ों का कुछ ना कुछ तो नाम होगा ना, तो उसी नाम को कहते हैं हम लोग उर्दू में इस्म, ठीक है। अब आप लोग आसपास देखिए, क्या देख पा रहे हैं आप लोग? देखिए अपने आसपास देखिए, कुछ ना कुछ तो दिखाई दे रहा होगा, कोई ना कोई चीज़ तो दिख रहा होगा, तो उसका कुछ तो नाम होगा, तो वो नाम ही क्या कहलाएगा? इस्म कहलाएगा। तो अब देखिए आप लोग एग्जाम में क्वेश्चन किस तरह से पूछता है। कोई एक सेंटेंस दे देगा, जुमला दे देगा। सेंटेंस को उर्दू में क्या कहते हैं? अभी मैं बताई ना, जुमला कहते हैं। एक जुमला दे देगा कि मैं आम खा रही हूँ, ठीक। तो बताइए मैं आम खा रही हूँ, इस जुमले में Ism kya hai? और ऑप्शन में दिया रहेगा मैं, ऑप्शन बी में दिया रहेगा खाना, सी में दिया रहेगा आम और डी में दिया रहेगा हूँ, ठीक। तो आप लोगों को बताना है कि इस्म कौन सा है। तो नाम क्या है? इस मैं आम खा रही हूँ, इसमें नाम है आम। आम एक नाम ही ना है, तो आम आप टिक लगा कर आ जाएंगे। तो इसी तरह कोई भी सेंटेंस उठा लेता है, मैं पटना जा रही हूँ, तो मैं पटना जा रही हूँ मैं बताइए Ism kya hai, नाम क्या है, इसमें किस चीज़ का नाम लिया गया है। तो मैं पटना जा रही हूँ यानी कि पटना शहर का नाम लिया गया है, तो पटना क्या हो जाएगा आप लोग का इस्म हो जाएगा, नाउन हो जाएगा, हिंदी में संज्ञा कहेंगे। इस तरह से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है ऑब्जेक्टिव में, ठीक। आगे बढ़ते हैं, इसमें समझ में आ गया होगा। अब है फाइल। फाइल किसे कहते हैं? काम करने वाले को कहते हैं फाइल। हिंदी में कहा जाता है कर्ता और इंग्लिश में सब्जेक्ट, सब्जेक्ट कहा जाता है, ठीक है। तो फाइल काम करने वाले को, जैसे कि मैं अभी आप लोगों को पढ़ा रही हूँ, मैं पढ़ा रही हूँ, पढ़ाने का काम कौन कर रहा है? मैं कर रही हूँ, तो मैं कहलाऊंगी फाइल, यानी कि काम करने वाले को, याद रखिएगा, काम करने वाले को हम लोग क्या कहते हैं? फाइल कहते हैं। काम कर, एक मिनट अच्छा से लिख दूँ, काम करने वाले को हम लोग कहते हैं फाइल। मैं लिख रही हूँ तो कौन लिख रहा है? मैं लिख रही हूँ ना, तो मैं क्या हो जाऊंगी? फाइल कहलाऊंगी। मैं क्या कहलाऊंगी? फाइल कहलाऊंगी। काम करने वाले को हम लोग कहते हैं फ़ाइल। ठीक है, यहाँ तक आप लोग को समझ, आप लोग मोबाइल चला रहे हैं तो कौन चलाने का, मोबाइल चलाने का काम कौन कर रहा है? आप लोग कर रहे हैं, तो आप लोग फ़ाइल कहलाएंगे। तो इस तरह से भी ऑब्जेक्टिव में पूछता है कि सलीमा बाज़ार जा रही है, तो इसमें बताइए फ़ाइल कौन है। तो आप लोग सोचिए ज़रा, सलीमा बाज़ार जा रही है में फ़ाइल कौन है? बाज़ार जाने का काम कौन कर रहा है? तो सलीमा कर रही है ना, तो सलीमा क्या हो गई? फ़ाइल हो गई। काम करने वाले को ही क्या कहते हैं? फ़ाइल कहते हैं। तो बाज़ार जाने का काम कौन कर रही है? सलीमा कर रही है, तो सलीमा हो गई आप लोग का फ़ाइल। और एक होता है फ़ेल। फ़ेल को इंग्लिश में कहा जाता है वर्ब और हिंदी में कहा जाता है क्रिया, यानी कि काम करने को ही क्या कहते हैं? फ़ेल कहते हैं। क्या कहते हैं? काम करने को ही। जैसे कि अभी मैं लिख रही हूँ, मैं लिख रही हूँ, तो कौन सा काम कर रही हूँ मैं? लिखने का काम कर रही हूँ, तो लिखना क्या कहलाएगा? फ़ेल यानी कि वर्ब कहलाएगा, उर्दू में फ़ेल कहेंगे। मैं पढ़ा रही हूँ, तो इसमें मैं कौन सा काम कर रही हूँ? पढ़ाने का काम कर रही हूँ ना, तो पढ़ाना क्या हो जाएगा? आप लोगों का फ़ेल हो जाएगा। यानी कि काम करने को, काम को ही क्या कहते हैं हम लोग? फ़ेल कहते हैं। डायरेक्ट काम को ही लिख दे रही हूँ मैं, काम को ही क्या कहते हैं? फ़ेल कहते हैं, क्रिया, काम। ठीक है, आप लोग मोबाइल चला रहे हैं, क्या कर रहे हैं? मोबाइल चला रहे हैं, चलाने का काम कर रहे हैं ना, तो चलाना क्या हो जाएगा? फेल हो जाएगा। इसी तरह आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है कि बताइए सलीमा बाजार जा रही है। अब मैं ये एग्जांपल ले रही हूँ तो ज़रूरी नहीं कि एग्जाम में यही क्वेश्चन पूछेगा कि सलीमा बाजार जा रही है तो इसका क्या होगा, वो दूसरा कोई भी सेंटेंस उठा सकता है। ठीक है, तो सलीमा बाजार जा रही है, बताइए इसमें फेल क्या है? सोचिए, सलीमा क्या कर रही है, कौन सा काम कर रही है? सोचिए, सलीमा बाजार जाने का काम कर रही है, यानी कि जाने का काम कर रही है, जाना काम है तो जाना को आप लोग बोल देंगे फेल। लेकिन जाने का काम कौन कर रही है? सलीमा कर रही है, तो सलीमा हो जाएगी फ़ाइल। तो काम करने वाले इंसान को फ़ाइल कहा जाता है और जो काम किया जाता है उस काम को कहते हैं हम लोग फ़ेल, वर्ब यानी कि क्रिया, काम। आगे बढ़ते हैं, एक होता है Maf_ool। Maf_ool यानी कि ऑब्जेक्ट, जिस पर काम का असर पड़े। जैसे कि मैं आम खा रही हूँ, तो मैं आम खा रही हूँ में काम कौन कर रहा है? खाने का काम कौन कर रहा है? मैं कर रही हूँ, तो मैं हो जाऊँगी फ़ाइल, जो कि काम कर रही हूँ। ठीक है, और कौन सा काम कर रही हूँ मैं? तो खाने का काम कर रही हूँ भाई। ठीक है, काम कर रही हूँ मैं, कौन सा क्रिया कर रही हूँ? खाने का। ठीक है, तो खाना क्या हो जाएगा आप लोगों का फेल, क्योंकि काम को ही क्या कहते हैं? फेल कहते हैं, क्रिया को ही। मैं खाने का काम कर रही हूँ तो खाना हो जाएगा आप लोगों का फेल, मैं हो गई फाइल। लेकिन मैं क्या खा रही हूँ? तो आम खा रही हूँ, तो आम हो जाएगा आप लोगों का Maf_ool, जिस पर काम का असर पड़े। मैं खा तो रही हूँ लेकिन क्या खा रही हूँ? तो आम खा रही हूँ, आम पर असर पड़ रहा है खाने का मेरा। ठीक है, तो आम हो जाएगा आप लोगों का Maf_ool। मैं बोर्ड पर लिख रही हूँ तो मैं हो गई फाइल, लिखना हो गया, कौन सा काम कर रही हूँ? लिखने का, तो लिखना हो गया आप लोगों का फेल। ठीक है, और किस पर लिख रही हूँ मैं? तो बोर्ड पर लिख रही हूँ, तो बोर्ड हो गया आप लोगों का Maf_ool।
तो इसी तरह आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। फिर से वही एग्जांपल ले रही हूँ, सलीमा बाज़ार जा रही है, तो सलीमा हो जाएगी क्या, फ़ाइल, जो कि जाने का काम कर रही है, और कौन सा काम कर रही है, जाने का, तो जाना हो जाएगा फेल। और कहाँ जा रही है, तो बाज़ार जा रही है, तो बाज़ार हो जाएगा आप लोगों का Maf_ool. ठीक, तो इस तरह आप लोग को ध्यान से देखना है सेंटेंस को कि किस तरह सेंटेंस लिखा है और उसके हिसाब से Fel kya होगा, फ़ाइल क्या होगा और Maf_ool kya होगा। और इस तरह आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है। कोई भी सेंटेंस उठा, उठा कर दे देगा, फ़ाइल भी पूछ सकता है, Fel भी पूछ सकता है, Maf_ool भी पूछ सकता है, अब उसकी मर्ज़ी के ऊपर है। ठीक है, अब आगे बढ़िए, तीन बचा हुआ है, Mazi, Haal और Mustaqbil। ये तीनों भी आप लोग के लिए जानना ज़रूरी है, इससे भी क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में पूछे जाते हैं। Mazi जिसको इंग्लिश में कहते हैं हम लोग पास्ट और हिंदी में कहते हैं भूतकाल। ऐसे आप लोग इंग्लिश में पढ़े होंगे ना tense, present tense, past tense और फ्यूचर टेंस, उसी तरह आप लोग हिंदी में पढ़े होंगे काल, भूतकाल, भविष्यकाल और वर्तमान काल। उसी को उर्दू में Mazi, Haal और Mustaqbil कहते हैं। Mazi यानी कि पास्ट टेंस, यानी कि भूतकाल, जो समय बीत चुका हो, गुजरे हुए वक्त को, गुजरे हुए ज़माने को, यानी कि बीते हुए समय को कहते हैं हम लोग Mazi। जैसे कि मैं जा रही थी, इससे मालूम क्या चल रहा है कि जाने का काम हो चुका है, मैं जाने का जो काम की थी वो कर चुकी हूँ, गुजरे हुए ज़माने में, बीते हुए समय में। ठीक है, तो जो समय बीत गया हो उसे कहते हैं हम लोग Mazi। और एक होता है Haal यानी कि प्रेजेंट टेंस, यानी कि वर्तमान काल, वर्तमान काल हिंदी में कहते हैं, यानी कि जो समय अभी चल रहा है, अभी मैं जा रही हूँ, इससे मालूम क्या चल रहा है, मैं जा रही हूँ, यानी कि अभी जाने का काम हो रहा है, अभी के समय में हो रहा है, हाल में, प्रेजेंट में हो रहा है ये काम। ठीक, तो अभी के समय को क्या कहते हैं हम लोग, हाल कहते हैं। अभी मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ तो ये काम अभी प्रेजेंट में हो ही रहा है, चल ही रहा है। ठीक है, तो प्रेजेंट यानी कि कंटिन्यूअस जो काम चलता रहे वर्तमान में, अभी के समय में, तो उसको बोलते हैं हम लोग हाल। और उसके बाद से एक लास्ट में है Mustaqbil यानी कि फ्यूचर, ये भी आप लोग समझ गए होंगे फ्यूचर जिसको हिंदी में कहते हैं भविष्य काल, यानी कि आने वाले समय को कहते हैं हम लोग फ्यूचर, Mustaqbil, भविष्य काल। ठीक है, जैसे कि मैं जाऊंगी, अभी मैं गई नहीं हूँ, मैं जाऊंगी। ठीक है, यानी कि ये जो मैं काम करूँगी आने वाले समय में करूँगी। ठीक, तो आने वाले समय को कहते हैं हम लोग फ्यूचर। ऐसे बहुत सारे लोगों को आप बोलते हुए सुने होंगे कि पता नहीं हमारे भविष्य में क्या लिखा हुआ है। ठीक है, अभी दो घंटे के बाद मैं क्या करूँगी, मेरे साथ क्या होगा, ये मुझे नहीं मालूम है। ठीक, तो आने वाले समय को क्या कहते हैं, Mustaqbil। तो Mazi, Haal और Mustaqbil याद रखना है। Mazi गुजरे हुए ज़माने को, यानी कि गुजरे हुए वक्त, Haal अभी के समय को जो अभी हाल ही में चल रहा है समय, इसको कहते हैं हाल। और Mustaqbil यानी कि फ्यूचर, आने वाले समय को हम लोग क्या कहते हैं, Mustaqbil, फ्यूचर कहते हैं। I think आप लोग को समझ में आ गया होगा। अब इसके आगे के टॉपिक को हम लोग अगले वीडियो में समझेंगे। यहाँ तक I think आप लोग को हर एक चीज़ समझ में आ गया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक कर दे और चारों तरफ शेयर कर दे अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।